Hello dear friends, good morning, good afternoon, good evening. How you guys doing? Welcome to my channel The Travel Man. और एक क्विक अपडेट देना है Vietnam e visa के रिगार्डिंग, because यहाँ पे ना अभी इन्होंने क्या किया है कि uh, मुझे कल किसी ने कमेंट किया और uh, वो अपना वीज़ा भरने लगे थे फॉर्म को यूज़ करके, और उन्होंने मुझे बताया कि जो लिंक था, जो लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था, वो बदल गया है। तो बेसिकली क्या है कि लिंक तो वही है, लेकिन उन्होंने जो पुराना पेज था उसी के साथ लिंक कर दिया है अब Vietnam e visa के पेज को। तो पुराने पेज पे ही आप अपना वीज़ा भर सकते हैं और उसमें कुछ जो नए फॉर्म में इन्होंने फील्ड्स डाली थी वो ऐड कर दी हैं पुराने पेज के अंदर, ठीक है। तो मैं आपको फटाफट से स्क्रीन पे दिखा देता हूँ वो जो चेंजेस हैं कैसे लगते हैं। ये एक रिवीजन वीडियो है, इस वीडियो की ज़रूरत नहीं थी, मैंने इसलिए बना रहा हूँ because आप ये जो अपडेट है सबके साथ शेयर कर सकें। कुछ लोग पहली बार जाते हैं, कुछ लोग पहली बार अप्लाई करते हैं, तो उनको समझने में आसानी रहती है। तो ये जो है अब लेटेस्ट वीडियो एक रिवाइज वीडियो रहेगी। ओके, आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा टाइम निकाल के फटाफट से चैनल को सपोर्ट ज़रूर करें, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Let's begin. तो अब आप अपना Vietnam का e visa भी बहुत ही आसानी से, जल्दी और कुछ मिनटों के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। बताऊं कैसे? तो guys, do you want to apply a visa by the speed of 10x? तो मेरे पास सोल्यूशन आप लोगों के लिए। क्या आपने एटलस के बारे में सुना है? तो मैं आज आपको बताने लगा हूँ इसके बारे में कि आप अपना वीज़ा बहुत ही आसानी से और जल्दी से अप्लाई कर सकते हैं। 99% visas are issued on time. डेढ़ सौ कंट्रीज़ के लिए आप अभी इनकी साइट के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं वीज़ाज। पाँच मिनट मात्र लगते हैं आपको एप्लीकेशन भरने में। कम से कम डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत पड़ती है, कोई हिडन चार्जेस यहाँ पे नहीं है किसी किस्म के। आप अपनी एप्लीकेशन ट्रैक कर सकते हैं और आप बल्क में भी एप्लीकेशंस अप्लाई कर सकते हैं up to 500 visas. Okay, link in the description, apply now today your Vietnam e visa as well. Okay guys, तो इस वीज़ा पेज का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दोबारा आपके रेफरेंस के लिए देने जा रहा हूँ। बाय the way, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ऑप्शंस आ रहे हैं, प्राइस आ रही है कि 25 यूएस डॉलर्स तो इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा की कॉस्ट है, SINGLE ENTRY की, मल्टी की है डबल, मतलब कि 50 यूएस डॉलर्स। ओके, अब आपको करना बेसिकली ये है कि आपको कॉन्फर्मेशन पे क्लिक करना, नेक्स्ट पे क्लिक करना। अभी क्या है, टाइम बचाने के लिए मैंने ऑलरेडी पेज भर के रखा हुआ है। तो यहाँ मैंने अपनी फोर बाई सिक्स सेंटीमीटर की फ़ोटो लगाई हुई है। डमी पासपोर्ट जो है मैंने अभी लगाया हुआ है यहाँ पे। फर्स्ट नेम लास्ट नेम आप डालते हैं, जहाँ रेड एस्ट्रिक्स दिया है वहीं पे मैंडेटरी फील्ड्स हैं आपकी। डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी है, सेक्स डालना है अपना, करंट नेशनैलिटी डालनी है, प्लेस ऑफ बर्थ डालना है, रिलीजन और ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पे डालना होता है। बाकी यहाँ पे दिया हुआ है have you ever used any other passports to enter Vietnam, कोई और नेशनैलिटी है, कोई और पासपोर्ट है तो नहीं है। Do you have multiple nationalities, no कर दें। Violation of Vietnam laws, no कर दें इसको। आ, नीचे आपको जो है ऑप्शन मिलते हैं दो किस्म के वीज़ा को अप्लाई करने के लिए। ई वीज़ा रिक्वेस्ट इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पे SINGLE ENTRY का आ रहा है इसी पेज पे अब, और मल्टी एंट्री का भी आ रहा है जो कि पहले नहीं था। Now if you go with the single entry visa और the multi entry visa, it is valid up to 90 days and you will get the stay period for 90 days itself, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि आप मल्टी एंट्री चूज कर ले, SINGLE ENTRY 90 days तक आप स्टे कर सकते हैं, आपको बस डेट्स डालनी है। अभी क्या मैंने किया है कि जैसे 15 अक्टूबर को मैं ट्रैवल करता हूँ तो यहाँ पे जनवरी तक का 12 तक या 13 तक मैं डेट डाल सकता हूँ, ठीक है ना।
ऑर्डनरी पासपोर्ट होगा, पासपोर्ट नंबर आप डाल देंगे, डेट ऑफ इशू डाल देंगे, एक्सपायरी डेट पासपोर्ट की आपको यहाँ पे डालनी है। Do you hold any other valid passport, तो जैसे हमने ऊपर नो किया तो सबको इसको भी आप नो रहने दें। परमानेंट रेजिडेंशियल एड्रेस, तो जो पासपोर्ट पे एड्रेस है वही आप डालें, जैसे पूरा एड्रेस डालें कंपनी। अभी डेमो के पर्पज़ के लिए मैंने पूरा इसको जो है स्पेसिफाई नहीं किया एड्रेस को, पर आपको प्रॉपरली एड्रेस डालना है as per your passport given on your passport, ठीक है। अब आप नीचे देखें तो ये भी कोई मैंडेटरी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर देखा जाए, रेड एस्ट्रिक्स नहीं है इसके आगे, लेकिन फिर भी आप एक इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर दे सकते हैं, थोड़ा सा बेटर ही रहता है। ऑक्यूपेशन ये भी कोई मैंडेटरी फील्ड नहीं है, बट यहाँ पे ऑप्शन दिया है भरने का तो आप भर सकते हैं। फिर नीचे दिया पर्पस ऑफ एंट्री क्या है आपका, तो जिस भी रीज़न के लिए आप जा रहे हैं वो आप चूज़ करेंगे। जैसे कि अभी हमने टूरिज्म यहाँ पे चूज़ कर लिया है। Any organisation individual that the applicant plans to contact when enter into Vietnam, तो ऐसा कुछ नहीं है तो मैं इसे खाली छोड़ देता हूँ। अब यहाँ पे मैं बेसिकली अपना जो intended day length of staying है वो डाल सकता हूँ। यहाँ पे थर्टी डेज़ भी कर सकता हूँ अगर मैं चाहूँ, और 90 डेज़ भी कर सकता हूँ, ठीक है। या जितने भी दिनों के लिए आप जा रहे हैं, जिस जिस डेट से आप जा रहे हैं उतना आप दिनों का स्पेसिफाई करते हैं। यहाँ पे intended date of entry obviously जैसे हमने ऊपर स्पेसिफाई की वो डाली है। जो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने लास्ट वीडियो में भी कह चुका हूँ कि इसकी वजह से किसी को एक बार प्रॉब्लम भी हो गई थी। तो allowed to entry through check point, तो वो बहुत केयरफुली चूज़ करना है। जो आपकी आइटनरी है, फ्लाइट आइटनरी, अकॉर्डिंगली आपने वही डिटेल्स डालनी है रिटर्न फ्लाइट की भी और अपनी जब भी आप ट्रैवल करते हैं। Plus intended temporary residential address in Vietnam, तो आपको अपने होटल का एड्रेस जो है Vietnam का वो भी यहाँ पे स्पेसिफाई करना है, किस सिटी में होटल है वो भी डालना है, और फ़ोन नंबर अगर आपके पास है होटल का तो आप वो भी यहाँ पे डाल सकते हैं, नहीं तो गूगल से सर्च करके आप डाल सकते हैं। Okay, have you been to Vietnam in the last one year, तो मेरे केस में वैसे मैं येस कर सकता हूँ, लेकिन आप गए हैं पहले तो येस कर दें, अगर नहीं है तो नो कर दें। Do you have relatives who currently reside in Vietnam, तो आप इसे भी नो कर सकते हैं। अब यहाँ पे नीचे देखेंगे कितने एक्सपेंसेस, ये, ये Vietnam के केस में मैं आपको बता दूं कि ऐसा कोई सेट क्राइटेरिया नहीं है कि आपको इतने फंड्स कैरी कर रहे हैं, नॉट लाइक थाईलैंड, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, आप कुछ भी डाल सकते हैं कि आप कितना स्पेंड करेंगे, एक्सपेक्टेड आपका एक्सपेंडिचर क्या है, तो आप वो जैसे मैं थ्री हंड्रेड यूएस डॉलर्स डाल देता हूँ और क्रेडिट कार्ड को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, या कुछ भी कर सकते हैं, कैश भी कर सकते हैं, ट्रैवलर्स चेक भी कर सकते हैं आप। Who will cover the trips expenses of the applicant, तो एप्लीकेंट मतलब मैं खुद करूँगा अगर मैं अपनी एप्लीकेशन लगा रहा हूँ, या अगर आपके को कोई स्पॉन्सर करता है आपका ट्रिप तो आप एजेंसी, ऑर्गेनाइजेशन, इंडिविजुअल का नाम भी यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके बाद I show that I have truthfully declare all the relevant details and यहाँ पे मैं जो कैप्चा कोड है वो भी डाल दूंगा। तो कैप्चा कोड भी हमने यहाँ पे डाल दिया, तो रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुल हो गया है और ईमेल एड्रेस, रजिस्ट्रेशन कोड वगैरह जो है आपका यहाँ पे आ गया है, डेट ऑफ बर्थ आपकी आ गई है। ओके, जब आप क्लिक करते हैं basically you can review your application, all the details that you have filled in here, और uh, इसके बाद आपको जो है सीधा पेमेंट गेटवे पे जाना होता है, पेमेंट का ऑप्शन आता है आपके पास, ठीक है। तो पेमेंट पे क्लिक करते हैं तो ये पेमेंट गेटवे खुल के आ जाता है। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, जो वीज़ा कार्ड्स है, मास्टर कार्ड्स है, सब इस केस में चलते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने मल्टी एंट्री चूज़ किया तो फिफ्टी यूएस डॉलर्स इसकी कॉस्ट स्क्रीन पे आ रही है, ठीक है। So you can pay by Visa, Mastercard, that's it.
Alright guys, thank you so much for watching this video till the end. अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो don't forget to like and subscribe to this YouTube channel and don't forget to share this video. और एटलिस का भी वीज़ा का लिंक मैंने जो है आपको दे दिया है। किसी भी कंट्री का वीज़ा बहुत आसानी से और जल्दी फटाफट अप्लाई कर सकते हैं, तो उसे भी ना भूलें। I see you once again, goodbye and take very very good care of yourself.